हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिए। दोस्तों यदि आप अपनी English को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो यह चैनल आपके लिए बेस्ट है। इस तरह से मैंने जितने भी वीडियोज़ बनाए हैं सभी वीडियोज़ को बारी-बारी से ज़रूर देखेंगे। So without wasting much time, let's get started now. एक बार एक लोमड़ी एक जंगल में भोजन की तलाश में निकला। तो दोस्तों यह सिंपल पास्ट टेंस में है, यानी कि सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। निकलना के लिए आप गो आउट का यूज कर सकते हैं, तो गो आउट से बन जाएगा वेंट आउट। भोजन की तलाश में इन सर्च ऑफ फूड। कौन निकला? एक लोमड़ी, तो यह सब्जेक्ट है, तो यहां पर लिखेंगे once a fox went out in search of food, एक जंगल में, in a forest. Once a fox went out in search of food in a forest. दुर्भाग्य से वह एक जाल में फंस गया। तो दोस्तों यह भी है सिंपल पास्ट टेंस में, फंस जाना यानी कि गेट कॉट अप। तो यहां पर लिखेंगे अनफॉर्चुनेटली, या फिर आप यह भी लिख सकते हैं as to his bad luck he got, get से गॉट बन जाएगा, यह सिंपल पास्ट टेंस में है, caught up in a trap. Unfortunately he got caught up in a trap. उसने छूटने की पूरी कोशिश की लेकिन संघर्ष में अपनी पूंछ खो दी। छूटना यानी कि गेट फ्री।
संघर्ष में इन स्ट्रगल। खोना का लूज होता है और वर्ब टू हो जाएगा लॉस्ट। यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर पूरी कोशिश करना मेन वर्ब है। He tried his best to get free, लेकिन बट उसने अपनी पूंछ खो दी। आप यहाँ पर एक बार फिर से ही लिख सकते हैं या फिर सीधे लिख सकते हैं lost his tail in the struggle. He tried his best to get free but lost his tail in the struggle. वह बहुत छोटा महसूस कर रहा था यह सोचकर कि अब हर लोमड़ी उस पर हंसेगा। वह बहुत छोटा महसूस कर रहा था, हालांकि अब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है लेकिन इसे सिंपल पास्ट टेंस में ही लिखेंगे। यानी कि फील वर्ब को हम लोग कंटिन्यूअस टेंस में बहुत ही कम यूज करते हैं। वह बहुत छोटा महसूस कर रहा था, ही फेल्ट वेरी स्मॉल। यह तो एक तरह से जैसा सेंटेंस है वैसा ही हुआ, लेकिन यहाँ पर सेंस है कि उसे एक तरह से शर्म आ रही थी। ही फेल्ट असेम्ड भी लिख सकते हैं। यह सोचकर, थिंकिंग दैट अब हर लोमड़ी उस पर हंसेगा। दोस्तों यहाँ पर है हंसेगा, यानी कि विल यूज होना चाहिए, लेकिन इसके बदले हम लोग वुड यूज करेंगे क्योंकि यह पास्ट टेंस में है। यहाँ पर फेल्ट यूज हुआ है तो दैट के बाद भी पास्ट फॉर्म यूज होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे now every fox would laugh at him. He felt very ashamed thinking that now every fox would laugh at him. उसे इतना दुख हुआ कि उसने आत्महत्या करने की सोची। तो यहां पर लिखेंगे he felt so sad that he thought of committing suicide. He felt so sad that he thought of committing suicide. लेकिन फिर उसने खुद से कहा, खुद को मारना कायरता है, मुझे कुछ और सोचना चाहिए। लेकिन फिर but then he said to himself, खुद को मारना कायरता है। It is cowardice to kill oneself. मुझे कुछ और सोचना चाहिए। I should think of something else. But then he said to himself, it is cowardice to kill oneself. I should think of something else. अंत में लोमड़ी ने सभी लोमड़ियों को अपना पूंछ अलग करने के लिए एक बैठक बुलाई और कहा। अंत में, इसके लिए आप एट द एंड या फाइनली लिख सकते हैं। सभा बुलाना यानी कि कॉल अ मीटिंग। अंत में इसके लिए आप एट लास्ट भी लिख सकते हैं। एट लास्ट लोमड़ी ने सभी लोमड़ियों को अपनी पूंछ अलग करने के लिए एक बैठक बुलाई। The fox called a meeting. दोस्तों अलग करना, इसके लिए आप पार्ट का भी यूज कर सकते हैं और इसके बाद हमेशा विद यूज करेंगे। Part with, part with something यानी कि किसी चीज को अलग करना। सभी लोमड़ियों को अपनी पूंछ अलग करने के लिए, उसके लिए उसे मनाने की कोशिश की। तो मनाना का होता है परसुएड, तो यहां पर लिखेंगे persuading all the foxes to part with their tails और कहा and said. At last the fox called a meeting, persuading all the foxes to part with their tails and said, हमें अपनी पूंछों से छुटकारा पाना चाहिए क्योंकि वे भारी, बदसूरत और थकाऊ है। भारी यानी कि हेवी, बदसूरत अगली, थकाऊ टायरसम, छुटकारा पाना, गेट रीड ऑफ चाहिए है यहाँ पर तो शुड यूज करेंगे। We should get rid of our tails because वे भारी बदसूरत और थकाऊ है। They are heavy, ugly and tiresome. We should get rid of our tails because they are heavy, ugly and tiresome. हालांकि उसने अपनी पूंछ रहित उपस्थिति से सभी लोमड़ियों का ध्यान हटाने की कोशिश की। ध्यान हटाना यानी कि डाइवर्ट दी अटेंशन, पूंछ रहित यानी कि टेललेस, सहित का अर्थ होता है के साथ और रहित का अर्थ होता है खाली, पूंछ रहित यानी उसके पास पूंछ नहीं है, टेललेस। उपस्थिति, इसके लिए यहाँ पर अपीयरेंस यूज करेंगे। तो दोस्तों इसे भी सिंपल पास्ट टेंस में लिखेंगे। मेन वर्ब है कोशिश की, though he tried to divert the attention, सभी लोमड़ियों का, ऑफ ऑल द फॉक्सेस, अपनी पूंछ रहित उपस्थिति से, from his tailless appearance. Though he tried to divert the attention of all the foxes from his tailless appearance. एक चतुर लोमड़ी उसकी चाल को समझ गया और बोला। चाल को समझ जाना, इसके लिए आप सी थ्रू का यूज कर सकते हैं। तो यहां पर लिखेंगे a wise fox saw through his trick and said.
A wise fox saw through his trick and said, यदि आप पूंछ रहित नहीं होते तो आप हमें यह सलाह नहीं देते। दोस्तों इस तरह के सेंटेंस में हम लोग would have plus verb three का यूज करते हैं और इस सेंटेंस को भी हम लोग पास्ट टेंस में लिखते हैं। यदि आप पूंछ रहित नहीं होते, if you were not tailless, you would have not given us this advice. पाखंड शायद ही कभी काम करता है। Hypocrisy seldom works. दोस्तों हमेशा ही आप would have plus verb three का यूज करेंगे, जैसे वह आउट हो जाता, या फिर यदि मैं वहां जाता, यदि वह यहां आता। वैसा हुआ नहीं, लेकिन यह एक काल्पनिक सेंटेंस है। यदि मेरे पास पैसे होते तो मैं एक घर खरीदता। इस तरह के सेंटेंस में आप would have plus verb three का यूज कर सकते हैं। जैसे यदि मेरे पास पैसे होते, इफ आई हैड मनी। यहाँ पर सिंपल पास्ट टेंस या फिर पास्ट फॉर्म यूज करेंगे, यानी कि वाज वर हैड। मैं एक घर खरीदता, I would have bought a house. मान लीजिए यदि शुभमन गिल आउट हो जाते तो आरसीबी मैच जीत जाती। If Shubman Gill had got out, RCB would have won the match. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.